आज हम बनाएंगे ये सुपर टेस्टी और एकदम सुपर सॉफ्ट, स्पॉन्जी और moist chocolate bundt cake. देखने में ही आप देख रहे हो ना कि कितना यमी लग रहा है ये। बहुत ही ज़्यादा आसान है इसे बनाना, बिना किसी एग्स और बिना ओवन घर की कढ़ाई में बनेगा। और अगर आपके पास कोई स्पेशल मोल्ड नहीं है तो बिना किसी मोल्ड के कैसे बनाना है आपको इसको, वो भी बताऊंगी मैं आपको इस रेसिपी में। तो ज़रूर ट्राई करिएगा और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल में मैं यहाँ ले रही हूँ ये तीन चौथाई कप दूध। ये दूध जो है ना ये उबला हुआ है और अभी ये रूम टेम्परेचर के ऊपर है। तो इस दूध में डाल देंगे एक छोटा चम्मच Vinegar यानी कि सिरका। आप चाहो तो इसमें नींबू का रस भी डाल सकते हो। तो बस इसे मिक्स करके इसे पाँच दस मिनट के लिए एक साइड पर रख देंगे। और इसके बाद अब हम एक दूसरा बोल लेंगे और इसमें डालेंगे आधा कप Oil. कोई भी न्यूट्रल फ्लेवर का रिफाइंड Oil आप यूज़ कर सकते हो। और साथ में डाल देंगे आधा कप दही। दही की जगह आप इसमें चाहो तो तीन एग्स भी डाल सकते हो। और साथ में डालेंगे एक कप पिसी हुई चीनी। और इन तीनों चीज़ों को अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे तकरीबन तीस से चालीस सेकंड तक। तो बस इसे मिक्स कर लिया मैंने। इसके बाद अब हम अपने इस बोल के ऊपर रखेंगे एक छन्नी और इसमें हम डालेंगे डेढ़ कप यानी कि एक कप प्लस आधा कप Maida. आप चाहो तो इसकी जगह गेहूं का आटा भी डाल सकते हो। और साथ में डालेंगे एक तिहाई कप यानी कि तकरीबन पाँच बड़े चम्मच Cocoa powder, एक छोटा चम्मच Baking Powder, आधा छोटा चम्मच Baking Soda और एक पिंच इसमें नमक डाल देंगे। और इन सारे ड्राई Ingredients को छान लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। और इसके बाद अब इन्हें मिक्स करने के लिए ना हम एक स्पैचुला यूज़ करेंगे और इसके साथ बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से इस तरह से कट और फोल्ड करते हुए मिक्स कर लेना है। ध्यान रखिए कि ड्राई Ingredients डालने के बाद इस मिक्सचर को कभी भी ओवर मिक्स या विगरसली मिक्स नहीं करेंगे, नहीं तो हमारा जो केक है ना ये डेंस बनेगा। अच्छा, इन ड्राई Ingredients के साथ ना मुझे इसमें थोड़ा सा कॉफ़ी पाउडर भी डालना था, मैं पहले डालना भूल गई। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ये एक छोटा सेशे यानी कि एक छोटा चम्मच डाला कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी डालना चॉकलेट में वैसे optional है, बट इससे ना चॉकलेट का फ्लेवर जो है ये बहुत ही अच्छे से एनहेंस और एकदम रिच फ्लेवर आता है। आप एक बार ट्राई करके देखिएगा। तो बस इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया मैंने और इसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे ये दूध। तो आप देख रहे हो कि दूध जो है ये कर्डल हो गया है यानी कि फट गया है। तो ये बन गया हमारा बटर Milk. तो बस इस दूध को अब हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालते जाएंगे और इसे भी बिल्कुल उसी तरह से हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। तो मैंने इसे मिक्स कर लिया है और अभी ये जो बैटर है ना ये मुझे थोड़ा सा थिक लग रहा है, तो इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ ये तकरीबन दो से तीन बड़े चम्मच दूध। दूध की क्वांटिटी जो है ना ये आप अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग थोड़ी कम ज़्यादा रख सकते हैं। तो बस इसे मिक्स कर लिया मैंने और अब आप देख रहे हो कि बैटर जो है ये बिल्कुल इस तरह से रिबन जैसी फ्लोई कंसिस्टेंसी में आ गया है। तो ये एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है हमारे केक बैटर की। तो बस बैटर तैयार है। अब हम फटाफट से अपने होममेड ओवन यानी कि कढ़ाई का सेटअप देख लेंगे। तो इसके लिए ना आपको कोई भी मोटे तले की कढ़ाई ले लेनी है और इसमें पहले नमक डाल दीजिए और फिर इसमें चाहे कोई प्लेट इस तरह से उल्टी करके रख दो या फिर कोई स्टैंड भी रख सकते हो आप। और इस कढ़ाई को ना मीडियम फ्लेम के ऊपर दस मिनट तक अच्छे से गर्म होने देंगे।
और इसके बाद अब हम एक तरफ पे मोल्ड को भी तैयार करके रखेंगे, जिसके लिए ना मैंने यहाँ पर ये इस तरह का एक बंट मोल्ड लिया है। ये आपको बहुत ही आसानी से मार्केट में भी मिल जाएंगे जहाँ पे केक का सामान मिलता है, या फिर ऑनलाइन भी मिल जाएगा आपको। मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया था, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप बहुत ही आसानी से ले सकते हो। अच्छा, वैसे अगर इस मोल्ड के साथ आपको ये केक नहीं बनाना है तो आप सेम बैटर के साथ प्लेन केक भी बना सकते हो, या फिर इस तरह से अगर बंट केक ही बनाना है तो उसका जुगाड़ भी मैंने पहले अपनी एक रेसिपी में बताया था, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आप वहाँ उस रेसिपी को एक बार चेक कर लीजिएगा, उसमें आपको मोल्ड की भी ज़रूरत नहीं है और आपका केक भी बंट केक बनेगा। अच्छा, इस केक मोल्ड को सबसे पहले ग्रीस करना है जैसे हम बाकी मोल्ड्स को करते हैं, और इसका ये जो सेंटर वाला पोर्शन है ना, इसे भी अच्छे से ग्रीस कर लीजिएगा। इसके बाद अब हम अपने इस मोल्ड को मैदे से डस्ट कर लेंगे, क्योंकि इसमें हम बटर पेपर तो लगा नहीं सकते, तो इसलिए थोड़ा सा मैदा डालो इस तरह से मोल्ड में, और अपने इस पूरे मोल्ड को ना मैदे से इस तरह से डस्ट कर लेंगे, यानी कि घुमा घुमा के पूरे मोल्ड को मैदे से कवर कर लेना है। और इसके बाद अब जितना भी एक्सेस मैदा रहेगा उसे इस तरह से उल्टा करके टैप करके निकाल देंगे। तो बस हमारा ये मोल्ड भी तैयार हो गया है। और इसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे अपना ये तैयार किया हुआ बैटर। अच्छा, बैटर बनाने से पहले ही ना ये मोल्ड और कढ़ाई को प्री हीट करके रखना है, ताकि बैटर बनाते ही हम साथ के साथ इसे डाल देंगे मोल्ड में। तो बैटर आप देख रहे हो अपने आप ही स्प्रेड कर रहा है। और इसके बाद अब हम मोल्ड को थोड़ा टैप करेंगे। तो बस ये मोल्ड भी तैयार है। और इधर ये जो कढ़ाई हमने गर्म होने के लिए रखी थी, अब ये भी काफ़ी अच्छे से गर्म हो गई है। तो अब हम केयरफुली अपने इस मोल्ड को इसमें रख देंगे और इसे ऊपर से ढक के लो मीडियम फ्लेम के ऊपर बेक करेंगे तकरीबन 30 से 35 मिनट तक। और ये जो टाइमिंग्स हैं ये थोड़ी सी आगे पीछे हो सकती हैं, तो आप एक बार 25 मिनट पे इसे ज़रूर चेक करिएगा। और अवन के लिए आपको इसको प्री हीटेड अवन में 180 डिग्री पर बेक करना है तकरीबन 30 से 35 मिनट तक, या तब तक जब तक कि टूथपिक बिल्कुल क्लियर ना आ जाए। तो इस केक को रखे हुए मुझे पूरे 30 मिनट हो गए हैं। अब आप देख रहे हो कि केक कितना अच्छे से फूल गया है, बहुत ही अच्छा लग रहा है ये देखने में। तो एक बार टूथपिक को इंसर्ट करके भी चेक कर लेंगे, टूथपिक भी बिल्कुल क्लियर आ रही है, इसका मतलब है कि केक अच्छे से बेक हो गया है। तो बस इसी के साथ हमारा ये बंट केक बिल्कुल अच्छे से तैयार है। अब हम इसे निकाल के एक रैक के ऊपर रख देंगे और इसे किसी कपड़े के साथ ढककर एक साइड पर रख देंगे ताकि केक जो है ना ये पूरा अच्छे से ठंडा हो जाए। और इसके बाद केक को चाहो तो आप इसी तरह से सर्व कर सकते हो अपनी टी कॉफ़ी के साथ ही, सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। या फिर चाहो तो इसे थोड़ा सा गार्निश कर सकते हो। और इसकी गार्निशिंग के लिए मैं बना रही हूँ chocolate ganache. आप प्लेन सी चॉकलेट को मेल्ट करके ना वो भी डाल दो इसके ऊपर, तब भी बहुत ही ज़्यादा यमी लगेगा। अच्छा, गनाश बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये 150 ग्राम ली है डार्क कंपाउंड और मिल्क कंपाउंड को मिक्स करके, और साथ में इसमें डाल दी है ये 100 ग्राम Cream. Cream मैं इसमें थोड़ी सी ज़्यादा डाल रही हूँ क्योंकि मुझे जो गनाश है ना वो हल्का लिक्विड ही चाहिए। तो बस इसे अब हमें मेल्ट कर लेना है। चाहो तो माइक्रोवेव यूज़ कर लो या फिर डबल बॉयलर मेथड यूज़ कर सकते हो आप। तो मैंने इसे माइक्रोवेव में मेल्ट किया और अब हमारा ये गनाश बिल्कुल तैयार है। तो इस गनाश को अब हमें इसी तरह से लिक्विड कंसिस्टेंसी में ही रखना है। अगर आपका गनाश पड़े पड़े थिक हो जाए तो आप इसे दोबारा से एक बार फिर से मेल्ट कर लीजिएगा।
तो बस उसके बाद अब हम चलेंगे अपने केक की तरफ। तो ये केक अब बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है, अब हम इसे डीमोल्ड कर लेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले ना चाकू से इस तरह से हल्का हल्का साइड्स पर इस तरह से चला लेंगे, मतलब चलाना नहीं है, बस हल्का हल्का से इस तरह से साइड्स पर डालना है ताकि जो साइड्स हैं वो अलग हो जाए। और बस इसके बाद अब हम किसी भी बोर्ड या फिर प्लेट के ऊपर इसे निकाल लेंगे। तो बस ये केक बड़ी आसानी से बाहर आ गया है और कुछ कुछ जगह पर ये जो मैदा लग गया है इसे हम इस तरह से हल्का सा स्क्रैच करके निकाल देंगे। तो बस इसी के साथ तैयार है हमारा ये chocolate bundt cake. आप देख रहे हो कि कितना अच्छा लग रहा है, ये अलग सी ही शेप है इसमें और टेक्सचर जो है इसका एकदम सॉफ्ट, स्पॉन्जी और बहुत ही मॉइस्ट बना है ये। तो चलिए केक तो हो गया तैयार। अब इस केक को चाहो तो आप इसी तरह से सर्व कर सकते हो जैसे कि मैंने पहले भी बताया, या फिर चाहो तो इसके ऊपर गनाश या फिर कोई चॉकलेट पोर कर दो। अच्छा, पोर करने से पहले ना एक प्लेट के ऊपर स्टैंड रख लीजिएगा ताकि जितना भी एक्स्ट्रा गनाश या फिर चॉकलेट होगी वो नीचे प्लेट में ही इकट्ठी हो जाए। और इसके ऊपर रखो केक और इसके ऊपर अब हम डाल देंगे अपना ये गनाश। तो गनाश को हल्का लिक्विडी कंसिस्टेंसी में ही रखा है मैंने ताकि ये ईजी हो जाए पोर करने के लिए। तो बस इस तरह से ये सारा गनाश डालने के बाद अब मैं अपने इस केक को पाँच दस मिनट के लिए फ्रिज में रख रही हूँ ताकि गनाश थोड़ा सेट हो जाए और फिर हम इसे सर्व करेंगे। तो बस ये केक फाइनली तैयार हो गया है। अब हम इसे पहले अपने इस रैक से उठा लेंगे। तो उसके लिए किसी भी स्पैचुला के साथ ना इस तरह से इसे केयरफुली लिफ्ट करेंगे और फिर इसे किसी भी बोर्ड या फिर प्लेट के ऊपर रख लेंगे। और इसके बाद अब हम इसे स्लाइसेस में कट करेंगे और इसे सर्व कर लेंगे। तो मेरे कट करने से ही आपको पता चल गया होगा कि कितना ज़्यादा सॉफ्ट है ये केक और अंदर का टेक्सचर देख रहे हो आप कितना एकदम जालीदार और मॉइस्ट है, बहुत ही ज़्यादा यमी बनता है और बहुत आसान है बनाने में, बिना एग्स बिना अवन घर की कढ़ाई में बनाया इसे हमने। तो ट्राई करो आप भी इस बंट केक की रेसिपी को और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर करिएगा। पिक्चर शेयर कर सकते हैं इन सारी रेसिपीज़ की आप मेरे इंस्टाग्राम पर। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।